ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों को फुलेरा दूज का शुभ मुहूर्त, कथा, महत्व, पूजा विधि ये सब बताऊंगी, इसलिए आप लोग मेरे वीडियो में अंत तक बने रहे, वीडियो को स्किप ना करें और ध्यान से सुनें। फुलेरा दूज का काफ़ी महत्व है। पंचांग के अनुसार फाल्गुन माह के शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को फुलेरा दूज मनाई जाती है। यह दिन बहुत खास माना जाता है। होली से पहले फुलेरा दूज का त्यौहार मनाया जाता है। फुलेरा दूज के दिन श्री कृष्ण और राधा रानी की पूजा की जाती है। ब्रज के मंदिरों में इस दिन श्री कृष्ण और राधा रानी को फूलों से सजाया जाता है और उन पर जमकर फूल बरसाए जाते हैं। पंचांग के अनुसार फुलेरा दूज फाल्गुन माह में शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को मनाया जाता है। इस साल फुलेरा दूज की तिथि शुरुआत 21 फरवरी 2023 मंगलवार को सुबह नौ बजकर चार मिनट पर हो रही है और इसका समापन 22 फरवरी 2023 को सुबह पाँच बजकर संतावन मिनट पर होगा। उदया तिथि के अनुसार इस साल फुलेरा दूज 21 फरवरी 2023 यानी मंगलवार को मनाई जाएगी। इस दिन भगवान कृष्ण और राधा रानी की पूजा गोधूली मुहूर्त में की जाएगी। इस दिन गोधूली मुहूर्त की शुरुआत शाम छह बजकर तेरह मिनट से लेकर शाम छह बजकर अड़तीस मिनट तक रहेगी। फुलेरा दूज के दिन श्री कृष्ण और राधा रानी की पूजा का विधान है। फुलेरा दूज का त्यौहार ब्रज में मुख्य रूप से मनाया जाता है। इस दिन श्री कृष्ण और राधा रानी के साथ फूलों की होली खेली जाती है और माखन मिश्री का भोग लगाया जाता है। फुलेरा दूज किसी शुभ कार्य जैसे सगाई या विवाह के लिए सर्वोत्तम माना जाता है। इस दिन राधा कृष्ण की सुगंधित फूलों से पूजा करने पर प्रेम संबंधों में कभी कड़वाहट नहीं आती है। जो भक्त इस दिन प्रेम और श्रद्धा से राधा कृष्ण की उपासना कर श्रृंगार की वस्तुओं का दान करते हैं, इससे उनके वैवाहिक जीवन में खुशहाली आती है। फुलेरा दूज के दिन मांगलिक कार्य करना बहुत शुभ माना जाता है। यह दिन पूरी तरह दोषमुक्त दिन है। इस दिन का हर क्षण शुभ होता है। वैसे तो यह पूरा दिन ही बेहद शुभ है, लेकिन पूजा के लिए फुलेरा दूज के दिन गोधूली मुहूर्त सबसे अच्छा है। पूजा के समय रंगीन और साफ कपड़े पहने। प्रेम संबंधों में सुधार के लिए पूजा कर रहे हैं तो गुलाबी कपड़े पहने। वैवाहिक जीवन में आ रही परेशानियों को खत्म करने के लिए पूजा कर रहे हैं तो पीले रंग के कपड़े पहने। पूजा के बाद सात्विक भोजन ही ग्रहण करें। को फुलेरा दूज की कथा सुनाने जा रही हूँ। बोलो जय श्रीमन नारायण। फाल्गुन द्वितीया को मनाया जाने वाला फुलेरा दूज पर्व होली के आगमन का प्रतीक माना जाता है। ब्रजभूमि के कृष्ण मंदिरों में इस त्योहार का बहुत अधिक महत्व है। फुलेरा दूज की पौराणिक कथा के अनुसार व्यस्तता के कारण भगवान श्री कृष्ण कई दिनों से राधा जी से मिलने वृंदावन नहीं आ रहे थे। राधा के दुखी होने पर गोपियां भी श्री कृष्ण से रूठ गई थी।
राधा के उदास होने के कारण मथुरा के वन सूखने लगे और पुष्प मुरझा गए। वनों की स्थिति के बारे में जब श्री कृष्ण को पता चला तो वह राधा से मिलने वृंदावन पहुंचे। श्री कृष्ण के आने से राधा रानी खुश हो गई और चारों ओर से फिर से हरियाली छा गई। कृष्ण ने खिल रहे पुष्प को तोड़ लिया और राधा को छेड़ने के लिए उन पर फेंक दिया। राधा ने भी ऐसा ही श्री कृष्ण के साथ किया। यह देखकर वहां पर मौजूद गोपियां और ग्वालों ने भी एक दूसरे पर फूल बरसाने शुरू कर दिए। तभी से हर साल मथुरा वृंदावन में फूलों की होली खेली जाने लगी। इस दिन मथुरा और वृंदावन में सभी मंदिरों को फूलों से सजाया जाता है तथा फूलों की होली खेली जाती है। फुलेरा दूज का उत्सव उत्तर भारत के गांवों में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। इस त्योहार को फूलों से रंगोली बनाकर श्री राधा कृष्ण का विशेष रूप से फूलों से श्रृंगार करके उनका पूजन किया जाता है। बोलो जय श्रीमन नारायण। अगर आपको कथा अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट में जय श्रीमन नारायण जरूर लिखें।